हे गाइस, Cryptocurrency से पैसा कमाने का एक तरीका ट्रेडिंग ही नहीं है, इसके अलावा भी बहुत सारे तरीके होते हैं जिनकी मदद से आप अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको ट्रेडिंग के अलावा चार ऐसे तरीके बताने वाला हूं जिनकी मदद से आप पर मंथ अच्छा खासा पैसा जनरेट कर सकते हैं। और इन चारों तरीकों में से तीन तरीके तो ऐसे हैं जिनमें आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट डिसाइड करेगा कि आप कितना अर्न कर सकते हैं, ठीक है। और मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि इस वीडियो में आपको केवल ब्रीफ में बताऊँगा कि ये तरीके क्या हैं, कैसे पैसे अर्न करते हैं। लेकिन अगर आपको पूरा डिटेल में जानना हो तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपके लिए पूरा डेडिकेट वीडियो बना दूंगा। और मैं खुद पर्सनली यहाँ से एक लाख रुपए से भी ज़्यादा अर्न करता हूँ, इसलिए आपको सजेस्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे Cryptocurrency में अच्छा खासा पोटेंशियल है पर मंथ एक लाख का इससे भी ज़्यादा अर्न करने का। यहाँ पे चार तरीकों में एक तरीके को छोड़कर तीन तरीकों से आप अच्छा खासा पैसा अर्न कर सकते हैं। इन, इन तीनों को मिला जुला कर भी अर्न कर सकते हैं एक लाख रुपये पर मंथ, या फिर चाहो तो आप एक से भी कर सकते हैं। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के एंड तक जरूर देखना। तो दोस्तों सबसे पहले तरीके की बात करते हैं, वो है Staking एंड Lending. ये दोनों क्या होते हैं? Staking और Lending दोनों एक तरीके से सिमिलर ही होते हैं। Staking में क्या होता है, आपके पास जो कॉइन्स होते हैं उनको आप Cryptocurrency वॉलेट में लॉक करते हो और आपको उसके बदले रिवार्ड्स मिलते हैं ट्रांजैक्शन को वैलिडेट करने पे, पीओएस पे। पीओएस क्या होता है? Proof of stake. यहाँ पे क्या होता है, प्रूफ ऑफ स्टेक एल्गोरिथम होता है, वो चूज करता है आपके जितने भी कॉइन्स होते हैं उसके अकॉर्डिंग आपको रिवार्ड्स मिलते हैं। और ये बहुत अच्छा तरीका है, यहाँ पे mining से तो बेटर ही रहता है। एक्सपेंसिव ना तो कंप्यूटर की ज़रूरत होती है, नहीं हार्डवेयर की ज़रूरत होती है। सिंपल से आप बस आपको जो भी आपकी Cryptocurrency है उसको अच्छे प्लेटफॉर्म पर लॉक कर दो और आपको उसके बदले रिवार्ड्स मिलते रहेंगे, ठीक है। और यहाँ पे आप जो अपना बैंक में पैसा रखते हैं उससे तो कई गुना ज़्यादा आपको परसेंटेज अमाउंट मिलेगा यहाँ से। यहाँ पे बैंक में तो आपको बहुत कम मिलता है, लेकिन यहाँ स्टे करेंगे तो और लंबे टाइम के लिए स्टे करेंगे तो आपको और भी ज़्यादा रिटर्न मिल सकता है। अब बात करें Lending की, तो Lending का मतलब होता है उधार देना। जैसे सपोज करो आपके पास Cryptocurrency है, किसी को नीड है तो आप उसको अपनी Cryptocurrency दे सकते हैं एक फिक्स टाइम के लिए और आपको वो उसके बदले इंटरेस्ट देता है, ठीक है। सिंपल सा बात है। जैसे मान लो आपके पास पैसे होते हैं और आप अपने पैसे को किसी को उधार पे दे देते हो और उसके बदले इंटरेस्ट लेते हो, वही तरीका यहाँ पे Lending होता है। तो Staking और Lending से भी आप अच्छा खासा पैसा जनरेट कर सकते हैं। यहाँ पे आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट डिसाइड करता है कि आप कितना अर्न कर सकते हैं। और यहाँ पे इनको करने के बहुत सारे प्लेटफॉर्म होते हैं, अगर आपको जानना तो मैं आपको बता दूंगा, पूरा डिटेल में बताऊंगा कि क्या होता है, कैसे किया जाता है। तो इस पर पूरा एक डिटेल में डेडिकेट वीडियो बनाया जा सकता है। तो आप नीचे कमेंट करके बता दीजिए, मैं आपको कभी इस पर पूरा डिटेल वीडियो दे दूंगा। अब दोस्तों दूसरे तरीके की बात करते हैं, वो है mining. mining भी बहुत अच्छा तरीका है, इससे भी आप अच्छा खासा पैसा जनरेट कर सकते हैं। बहुत सारे लोग mining करके पर मंथ दो लाख, तीन लाख, पाँच लाख इस तरीके से पैसा कमा रहे हैं। तो mining में क्या होता है, ये इजी काम नहीं होता है। यहाँ पे आपको powerful computer, mining hardware, graphic cards, electricity, इन सब की नीड होती है। ऐसे नहीं कि फ़ोन में mining कर लेंगे। mining एक प्रॉपर तरीके से की जाती है और इससे लोग अच्छा खासा पैसा जनरेट कर रहे हैं। mining में क्या होता है, ये पी ओ डब्ल्यू मैकेनिज्म पे होता है, यानी कि प्रूफ ऑफ वर्क। यहाँ पे आपको क्या करना होता है, ट्रांजेक्शन को वेरीफाई करना होता है और फिर उसके बदले आपको रिवार्ड्स मिलते हैं।
और यहाँ पे आप खुद नहीं करते हैं, ये सारे आपके हार्डवेयर आपका सेटअप करता है, यानी कि आप जो भी ये सारा सेटअप करते हैं mining का वो करता है। mining एक तरीके से पैसिव इनकम का तरीका है। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना होता है, पर मंथ आप इससे अच्छा खासा अमाउंट जनरेट कर सकते हैं। और यहाँ पे आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट डिसाइड करता है कि आप कितना अर्न कर सकते हैं। आप mining के इक्विपमेंट में अगर ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे तो आपको ज़्यादा रिटर्न मिलेगा और कम इन्वेस्ट करेंगे तो कम रिटर्न मिलेगा। कुछ लोग mining के मिनी फार्म खोल रखे हैं, कुछ बड़े खोल रखे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग उनको पैसे मिलते हैं, किसी को कम किसी को ज़्यादा, वो तो mining करने पर डिपेंड करता है। तो mining बहुत अच्छा तरीका है Cryptocurrency को माइन करके पैसे कमाने का। तो अगर आप mining को लेकर पूरा डिटेल में वीडियो चाहते हैं तो आप इसके लिए भी बता सकते हैं, मैं इसके ऊपर भी एक पूरा डेडिकेट वीडियो लेके आ जाऊँगा। तो अब दोस्तों तीसरे तरीके की बात करते हैं, वो है Investing. Investing से भी आप अच्छा खासा पैसा जनरेट कर सकते हैं और Investing ट्रेडिंग से तो बेटर ही होता है। ट्रेडिंग में आपको माथा पच्ची करनी होती है, बहुत सारी चीज़ें देखनी होती है, इंडिकेटर देखने होते हैं, आपको कब एंट्री लेना है, कब एग्जिट करना है, ये सारी चीज़ें देख के फिर वहाँ से आप पैसा जनरेट करते हैं। लेकिन आप इन्वेस्ट करके लॉन्ग टाइम के लिए छोड़ देते हैं तो, तो आपको उसका अच्छा खासा रिटर्न मिलता है। क्योंकि अगर आप शॉर्ट टर्म का पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो वहाँ पे मार्केट बहुत ज़्यादा वोलेटाइल रहता है, कभी नीचे आ जाता है, कभी थोड़ा बहुत ऊपर चला जाता है, तो आप परेशान हो जाते हैं। लेकिन इन्वेस्ट करोगे लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से तो आपको इन चीज़ों की टेंशन नहीं रहेगी और आप फिर एक सर्टेन टाइम जाके बाद में देखेंगे तो आपको उसका अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा। तो यहाँ पे आप किसी भी अच्छे प्रोजेक्ट में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो आपको उसका अच्छा खासा रिटर्न मिल सकता है। और मैंने आपको एक दो दिन पहले जो वीडियो बताया था कि इन्वेस्टर होता है वो पूरा सोच समझ के पूरी चीज़ें देखता है कि ये आगे जा सकता है कि नहीं जा सकता है, इसके फ्यूचर प्लान कैसे हैं, इसकी ग्रोथ कैसी है, सारी चीज़ें देख के इन्वेस्ट करता है। तो Investing से भी आप अच्छा खासा अमाउंट जनरेट कर सकते हैं। अब दोस्तों लास्ट और चौथे तरीके की बात करते हैं, वो है एयर ड्रॉप्स एंड फोक्स। इन दोनों तरीकों से भी आप थोड़ा बहुत अमाउंट जनरेट कर सकते हैं। यहाँ पे एयर ड्रॉप्स के बारे में तो आपको पता ही होगा, यहाँ पे आपको फ्री टोकन्स मिलते हैं और ये एक्सचेंज के थ्रू डिस्ट्रीब्यूट करवाए जाते हैं ताकि अवेयरनेस हो। और ये जो भी प्रोजेक्ट करवाता है वो इसलिए कराता है ताकि वो उसको लार्ज यूजर बेस मिल सके। ठीक है, सिंपल सी बात है। एयर ड्रॉप में आपने भी पार्टिसिपेट किया होगा कभी ना कभी। और यहाँ पे बात करें फोक्स की, तो फोक्स में क्या होता है, यहाँ पे जैसे कोई प्रोटोकॉल होता है उसमें अगर चेंजेस या अपग्रेड करने होते हैं तो नए कॉइन क्रिएट करते हैं और जो भी इसके होल्डर्स होते हैं उनको फ्री में टोकन्स दिए जाते हैं नए नेटवर्क के। तो यहाँ पे एयर ड्रॉप्स और फोक्स से भी आप थोड़ा बहुत अमाउंट जनरेट कर सकते हैं। तो मैंने आपको चारों तरीके बता दिए हैं। अगर आपको इनमें से किसी में भी आपको डिटेल में जानना हो तो नीचे कॉमेंट कर सकते हैं, तो मैं आपको पूरा डिटेल वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा। तो वीडियो में अगर आपको जरा सा भी नॉलेज मिला हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे भी आपको इसी तरीके से अच्छे अच्छे वीडियो मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट है तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके बता दीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.